और साथ को लेकर उद्धम सिंग नगर में मौसम विभाग ने यलो अलट जारी किया है वही जिला प्रशासन ने लोगों से आंधी और बिचली पे सुरक्षित इस्थानों पर रहने की अपील की है आपको बताने कि मौसम विभाग ने उत्राखंड में 15 से लेकर 18 तारीक तक भारी बारिश का नुमान जताया है तो वही उद्धम सिंग नगर जिले में भी 16 तारीक से लेकर 18 तारीक तक भारी बारिश और आधी को लेकर यलो अलट जारी किया इसके चलते सभी लोगों को अलट रहने के लिए कहा गया वही जिला आपदा अधीकारी उमाशंका नेगी ने बताया कि 16 जून से लेकर 18 जून तक जिले में यलो अलट जारी किया है उन्होंने कहा कि बड़साद के साथ तेज आंदी भी आने की संभावना है उन्होंने कहा कि जिले में 29 बाड चौकी और 8 कंट्रोल रूम बनाए गए है इमडी देहरदुन द्वारा यलो अलट जारी किया गया है जिसमें संभावना जताई गई है कि जन्पद में 16 से 18 तक आकासी बिजली जार जकड या जोकेदार हवायें चलने की संभावना है बरसाद की भी संभावना है तो इसमें यथा संभाव गर से बाहर ना निकला जाए और अगर ऐसी इस्तिती उत्पन होती है तो ऐसी इस्तानों पर खड़ा हुआ जाए जहां पर सेव रह सकते